Hi guys, what's up? Welcome back to today's video. This is Sonia and you are watching Sovik vlog. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जॉब्स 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 के बारे में। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि यहाँ पर Australia में सुपर मार्केट्स जो हैं वो कौन कौन से सुपर मार्केट्स हैं, उन सुपर मार्केट्स में आपको किस टाइप की जॉब मिल सकती है और जो डिफरेंट टाइप की जॉब्स हैं अगर आप वो जॉब करते हैं तो आप महीने में जो है ना कितना कमा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें आज के वीडियो में हम करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे कौन कौन से सुपर मार्केट्स हैं। वैसे तो बहुत सारे सुपर मार्केट्स हैं देखो यहाँ पर, पर कुछ हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं, जैसे कि Coles, Woolworth, IGA, Costco, Aldi और बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के सुपर मार्केट्स भी हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं जो मोस्ट फेमस यहाँ के सुपरमार्केट हैं ग्रॉसरी शॉपिंग के लिए, वो हैं हमारे कोल्स एंड वूलवर्थ। वूलवर्थ को मोस्टली लोग यहाँ पर वुलीज कहते हैं, ठीक है। वूलवर्थ कोई नहीं बोलता एक्चुअली, मोस्टली लोग वुलीज ही बोलते हैं, कोल्स एंड वुलीज, ठीक है। तो मैं आज आपको यही बताती हूँ कि इन सुपर मार्केट्स में जो है ना किस किस टाइप की जॉब अवेलेबल होती है। और देखिए ये इतने बड़े स्टोर्स हैं ना कि यहाँ पर मोस्टली वैकेंसीज होती हैं। कभी भी आप देख लो कोई ना कोई वैकेंसी यहाँ पर आपको ज़रूर मिलेगी, ठीक है। तो जब भी आप यहाँ आएंगे ना Australia और जॉब ढूंढ रहे हो ना, तो इन सुपर मार्केट्स को ज़रूर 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 चेक करना, इनमें रेगुलर विजिट करना, इनकी वेबसाइट्स को चेक करना। यहाँ पर वैकेंसी निकलती ही रहती है, ठीक है। तो अब मैं बताती हूँ कि यहाँ पर कौन कौन सी टाइप की जो जॉब्स है वो आप कर सकते हो। पर उससे पहले बताती हूँ कि जॉब के टाइप्स क्या होते हैं। तो यहाँ पे मोस्टली जो जॉब निकलती है ना, वो जॉब निकलती है या तो पार्ट टाइम जॉब या फिर कैजुअल जॉब, ठीक है। तो पार्ट टाइम और कैजुअल का बेसिक डिफरेंस क्या होता है, देखो कि कैजुअल जॉब में आपके आवर्स फिक्स नहीं होते हैं। हो सकता है कि आपको जो है ना वीकली पूरा बहुत सारा काम मिल जाए, यानी कि बीस घंटे, चालीस घंटे, पैंतीस घंटे, कितने भी घंटे का काम मिल सकता है किसी हफ्ते। या फिर ये हो सकता है कि किसी हफ्ते आपको कुछ भी काम ना मिले, यानी कि दो घंटे मिले या ना भी मिले, ठीक है। तो मतलब ये हुआ कि कैजुअल जॉब्स जो होती हैं उसमें जो आपके आवर्स हैं वो फिक्स नहीं रहते हैं, ठीक। फिर पार्ट टाइम जो जॉब होती है ना उसमें क्या होता है ना, आपका कॉन्ट्रैक्ट होता है। अब वो डिपेंड करता है कि आपके कितने आवर का कॉन्ट्रैक्ट है, दस का है, पंद्रह का है, बीस का है, पच्चीस का है, या कितने भी आवर का कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है। तो उस केस में क्या है कि वो जो कॉन्ट्रैक्चुअल आवर्स की जॉब है ना, वो तो आपको वीकली मिलेगी ही मिलेगी। यानी कि अगर आपका दस घंटे का कॉन्ट्रैक्ट है तो दस घंटे की जॉब तो वो आपको देंगे ही देंगे। उसके बाद मैक्सिमम जो भी आपकी एज पर कॉन्ट्रैक्ट लिमिट है, चालीस घंटे, पैंतालीस घंटे, अड़तीस घंटे, जो भी होता है ना, वो मैक्सिमम आपकी कैपेसिटी होगी, ठीक है। ये तो हो गया पहला डिफरेंस। फिर दूसरा डिफरेंस क्या होता है, देखो पार्ट टाइम जॉब और कैजुअल जॉब में क्या होता है ना, कैजुअल जॉब में थोड़ा सा आपका पे रेट ज़्यादा होता है। तीसरा डिफरेंस क्या होता है, पार्ट टाइम जॉब में आप सिक लीव या जो भी डिफरेंट टाइप की लीव्स है ना, उनके लिए एलिजिबल होते हो, लेकिन कैजुअल जॉब्स में आपको ऐसी कोई भी लीव का जो बेनिफिट है वो नहीं मिलता। तो ये तो हो गया बेसिक डिफरेंस पार्ट टाइम में और कैजुअल में। तो इन सुपर मार्केट्स में पार्ट टाइम जॉब्स भी होती हैं और कैजुअल जॉब्स भी होती हैं, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर जॉब क्या क्या होती है, किस टाइप की जॉब्स होती है। ये जो सुपर मार्केट्स हैं कोल्स और वुलीज जैसे, यहाँ पर क्या होता है ना, आपको आपकी ज़रूरत का ना सारा सामान मिल जाता है, यानी कि आपके घर की ग्रोसरी तो मिलेगी ही मिलेगी, सारा हाउस होल्ड का स्टफ भी मिल जाएगा, बस फर्नीचर, बड़ा बड़ा फर्नीचर आपको नहीं मिलेगा, अदरवाइज तो ना मोस्टली सारा ही सामान इन स्टोर्स में मिल जाता है। इसीलिए इन स्टोर की कैपेसिटी इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर वैकेंसी भी ज़्यादा होती रहती है। तो अब मैं आपको स्पेसिफिक बताती हूँ कि यहाँ पर जो ना कौन कौन से सेक्शन होते हैं और जहाँ पर आपको जो है ना जॉब मिल सकती है। तो देखो, सबसे पहला जो हम लोग देखते हैं वो क्या होता है, फ्रंट वाला ना, फ्रंट एंड टीम बोलते हैं जिसको, ये चेकआउट पॉइंट जो होता है, यानी कि जिसने सामान लिया है वो आएगा और पे करेगा, तो आपका वो काम हो गया, वो फ्रंट एंड टीम वाला काम हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पर अलग अलग सेक्शंस होते हैं, जैसे कि बेकरी वाला सेक्शन हो गया। अब बेकरी वाले सेक्शन में तो बेकर वाली जॉब तो आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि आप बेकर तो हो नहीं, उसके लिए तो आपको बेकरी वाला कोर्स करना पड़ेगा। लेकिन बेकरी के सेक्शन में भी और भी डिफरेंट काम होते हैं ना, पैकिंग वाले काम होते हैं या फिर बेचने वाला काम होता है, ठीक है। तो बेकरी के सेक्शन में आपको काम मिल जाएगा। या फिर जो मीट वाला सेक्शन होता है, जिसे यहाँ पर बोलते हैं डेली, ठीक है, उसमें भी क्या होता है ना कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरह के जॉब होते हैं, जैसे कि मीट को सेल करना हो गया, you know, जिसको जो भी चाहिए, फ्रेश या बेक्ड वाला चाहिए, या ओवन में किसी आइटम को रखना, ओवन से बाहर निकालना, टेम्परेचर चेक करना, एक्सपायरी डेट चेक करना, तो इस तरह के छोटे छोटे बहुत सारे काम होते हैं, तो वो आपको मिल सकता है। या फिर जैसे यहाँ पे ना फ्रीज़र सेक्शन होता है ना, फ्रोज़न चीज़ों के लिए अलग सेक्शन होता है, कोल्ड चीज़ों के लिए अलग सेक्शन होता है, ठीक है, तो वो अलग अलग काम होते हैं वहाँ के लिए। फिर क्या होता है, देखो, एक होता है ट्रॉली के कलेक्शन का काम, फिर होता है नाइट फिलिंग का काम। तो ये जो सारे जो छोटे छोटे जॉब्स हैं, ये मैं बता रही हूँ आपको एज ए इनिशियल, जब आप लोग आते हो ना एज ए स्टूडेंट, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हो तो इस टाइप की जॉब जो है ना किसी को भी मिल जाएगी। उसके लिए आपको किसी स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है, किसी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। तो ये जॉब्स जो है वो सबको बहुत ईजीली मिल जाती है। जो यहाँ पर भी जो यहाँ के स्टूडेंट है ना, जो ऑस्ट्रेलियन भी हैं, वो भी बच्चे क्या है ना, सोलह साल के बाद से यहाँ पे काम करना स्टार्ट कर देते हैं और ये सुपर मार्केट जो है ना उनको भी हायर करते हैं, ठीक है। तो जो स्कूल के बच्चे होते हैं वो भी इनमें काम करते हैं। तो इसीलिए इन स्टोर्स में जो है ना जॉब बहुत सारी भी होती है और मिल भी जाती है, क्योंकि इतने बड़े स्टोर है तो बहुत सारा काम रहता है, ठीक है। तो ये तो हो गई बेसिक जॉब्स जो मैंने आपको बताई हैं इन स्टोर में आपको मिल जाएंगी। एक जॉब होती है ऑनलाइन वाली। ऑनलाइन का मतलब ये हुआ कि होता है ना कि हम फ़ोन पे ऑर्डर करते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं सामान, you know कि आपको बस पैक किए हुए अपने बैग्स मिल जाए और आप ले जाओ। तो ऑनलाइन पैकिंग का भी एक अलग डिपार्टमेंट होता है, तो आप वहाँ पे भी आपको जॉब मिल सकती है जिसमें आप उस सेक्शन में काम करो कि बस जो भी लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग आप सामान पैक करो। फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को अरेंज करने का सेक्शन होता है ना, जहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट सी वेजीज को रखना होता है, फ्रूट्स को रखना होता है अलग अलग सेक्शन में, चेक करते रहना होता है कि भाई ख़त्म तो नहीं हो गए, भर दिए जाएँ, ख़राब तो नहीं हो गया, हटा दिए जाएँ। तो इस टाइप का भी एक सेक्शन होता है, तो वहाँ पर भी आपको जॉब मिल जाती है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि आ, किस किस तरह की जो जॉब है वो इन सुपर मार्केट्स में होती है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि भाई पे रेट जो है वो क्या होती है। तो देखो ये जो सुपर मार्केट्स हैं इनमें जो पे रेट होती है ना वो दो चीज़ों पे मेनली डिपेंड करती है। पहली है आपकी एज और दूसरी है आपकी जॉब जो है वो किस टाइप की है, मतलब कि आपकी पार्ट टाइम जॉब है या आपकी कैजुअल जॉब है, ठीक है। तो अब अगर मैं पहले एज से लेकर के शुरू करूँ तो देखो जैसे मैंने अभी आपको बताया था ना कि यहाँ पे 16 साल के बच्चों को भी काम मिल जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि अगर आपकी जो एज है वो 16 से लेकर के 19 है, ठीक है, आप 16 से अगर 19 साल के हो तो जो आपको जॉब मिलेगी उसमें जो आपका पे रेट होगा, अगर आपकी पार्ट टाइम जॉब है तो उसमें आपको जो सैलरी मिलेगी वो लगभग 11 डॉलर से लेकर के 19 डॉलर के बीच में मिलेगी, ठीक है। अगर वहीं आपकी जो जॉब है वो पार्ट टाइम नहीं होकर के कैजुअल जॉब है तो उस केस में आपको जो मिलेगा वो मिलेगा 14 डॉलर से लेकर के 24 डॉलर पर घंटा, ठीक है। तो ये तो हो गया अगर आपकी एज 19 साल तक है तो आपकी जो पे रेट है वो लगभग इतनी होती है, ठीक है। स्टोर टू स्टोर थोड़ा सा डिपेंड करता है, पर हाँ ये एक ऑन एन एवरेज सैलरी है, एक रेंज है जिसके बीच में आपकी सैलरी होती है। तो ये जो मैंने अभी आपको बताई ना 16 साल से लेकर के 19 साल वाली जो है पे रेट्स, इनको ये लोग बोलते हैं जूनियर रेट्स, ठीक है। मोस्टली जो इंडिया से स्टूडेंट आते हैं वो बैचलर या मास्टर्स के लिए आते हैं, तो वो तो डिफरेंट कैटेगरी में आएंगे, वो जूनियर रेट में तो आएंगे नहीं। तो उस केस में आप लोगों की जो पे रेट होगी ना, देखो वो इनिशियल में आपकी, अगर आपकी पार्ट टाइम जॉब है, ठीक है, तो मिनिमम मिनिमम जो है ना वो तेईस डॉलर तो होगी ही होगी, ठीक है। ट्वेंटी थ्री प्लस होती है इनकी जो रेट होती है वो ट्वेंटी थ्री से लेकर के ट्वेंटी सिक्स तक भी होती है शुरुआत की जो रेट है वो, ठीक है, पार्ट टाइम जॉब्स के लिए। और मान लो कि आप की पार्ट टाइम जॉब नहीं है, आपकी कैजुअल जॉब है, तो उस केस में जो है आपकी पर घंटे की जो आपकी you know पे रेट है वो लगभग ट्वेंटी नाइन डॉलर से स्टार्ट होकर के उससे ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है। तो लगभग ट्वेंटी नाइन तो होती ही है इन स्टोर्स में। तो जनरल केस में मिनिमम ट्वेंटी थ्री हो जाती है और अगर कैजुअल है तो पार्ट टाइम के केस में आपकी जो मिनिमम है वो लगभग तेईस डॉलर पर घंटा होती है और अगर कैजुअल है तो ट्वेंटी नाइन डॉलर पर घंटा आपको मिल ही जाती है इन स्टोर में ईजीली ठीक है? फिर क्या होता है, देखो इन स्टोर में एक और फ़ायदा होता है और वो ये होता है कि अगर ये जो आ, मैंने आपको पे रेट बताई है ना ये पे रेट है जनरल पे रेट यानी कि अगर आप मंडे टू फ्राइडे काम करते हो ठीक है और वो भी कब? सात बजे से लेकर के और शाम के छः बजे तक। और आपने छः बजे के बाद अगर आपका काम हो रहा है तो उस केस में पता है क्या होता है? उस केस में होता है कि आपकी बेसिक पे रेट प्लस उस बेसिक पे रेट का ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा वो आपको मिलता है। तो मैं आपको एक एग्जांपल से बताती हूँ। तो हम मान लेते हैं चलो कि आपको ना आपकी जो पे रेट है वो है तेईस डॉलर पर घंटा, ठीक है? लेकिन आपका जो काम है वो आपका काम आपकी जो शिफ्ट है, मान लीजिए इसको शिफ्ट बोलते हैं कि आपको जो शिफ्ट मिली है। और एक चीज़ और बता देती हूँ कि इन स्टोर्स में जो मिनिमम आवर है ना, आपको जो शिफ्ट मिलेगी वो तीन से चार घंटे की तो मिनिमम शिफ्ट है। बाकी इट्स डिपेंड आपकी मैक्सिमम जो है ना आठ घंटे की भी हो सकती है, सात घंटे की भी हो सकती है, दस घंटे की शिफ्ट भी हो सकती है, ठीक है? तो चलो अब मैं बताती हूँ कि अगर मान लीजिए आपका जो काम है वो छः बजे के बाद शुरू होता है, ठीक है? तो उस केस में पर घंटा जो आपको पैसा मिलेगा ना वो क्या मिलेगा आपका जो तेईस डॉलर था वो प्लस उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट ऐड कर लो आप, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट तेईस डॉलर का कितना बना? फाइव पॉइंट सेवन फाइव, यानी कि आपको इस केस में कितना मिला एक घंटे का? तेईस dollar plus five point seven five, आपको एक घंटे का मिला अट्ठाईस डॉलर और पिचहत्तर सेंट। तो आपकी सैलरी जो है ना वो बढ़ गई, ठीक है? ये हुआ अगर आप आफ्टर सिक्स काम कर रहे हो। अगर वहीं पर अगर आप संडे को काम कर रहे हो ना तो फिर आपको पचास परसेंट ज़्यादा मिलता है। जो भी आपकी बेसिक पे रेट है ना उस बेसिक पे रेट का आपको फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा मिलता है पर घंटा, ठीक है? और पता है जो नाइट में लोग काम करते हैं ना ग्यारह बजे के बाद, उनकी तो सैलरी डबल ही होती है। अगर आप पच्चीस डॉलर पर घंटा आपकी रेट है और अगर आप रात को काम कर रहे हो ना तो आपकी पे रेट पचास डॉलर पर घंटे की होगी। तो इसीलिए जो नाइट फिलिंग वाली जॉब मोस्टली स्टूडेंट प्रेफर करते हैं ना, वैसे भी देखो दिन में उनकी यूनी होती है तो नहीं कर पाते हैं, तो वो लोग और वैसे भी प्रेफर करते हैं कि अच्छा है ना नाइट वाली जॉब मिल जाए ताकि एक घंटे की जो रेट है ना वो उनको डबल मिल जाए। वहीं अगर पब्लिक हॉलीडेज़ पे आप काम करते हो तो भी आपकी पे रेट डबल हो जाती है, ठीक है? अब हम जोड़ लेते हैं कि आपकी मंथली जो इनकम है वो कितनी होगी। तो देखो अभी स्टूडेंट्स को 24 फोर आवर्स वीकली का काम अलाउड है करना, ठीक है? तो हम यूनी डेज में ही काम लेके चलते हैं कि आपको जो अलाउड है वो 24 फोर आवर्स अलाउड है, और ऑब्वियस दिन में अगर आपकी यूनी है तो आपका काम इवनिंग में ही होगा, ठीक है? आपको आफ्टर सिक्स काम मिलेगा।
तो अगर आपको आफ्टर सिक्स काम मिलता है और आपकी बेसिक पे रेट, जैसा मैंने बताया कि मान लो मिनिमम भी आपको मिल रही है तेईस डॉलर ही मिल रही है, वैसे तेईस से ज़्यादा भी मिलती है, पर मैं मिनिमम मान के चलती हूँ कि अगर तेईस आपकी पे रेट है तो तेईस का ट्वेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा करके हमने अभी निकाला था, ठीक है, फाइव पॉइंट सेवन फाइव, तो आपको एक घंटे का कितना मिल रहा है, आपको मिल रहा है अट्ठाईस पिचहत्तर, ठीक है। अब आपको जो काम मिला है मान लीजिए वीकली ट्वेंटी फोर आवर्स मिल गया, क्योंकि उससे ज़्यादा का काम आप इन स्टोर्स में नहीं कर सकते, तो उस केस में आपकी जो वीकली इनकम है वो कितनी हो गई, twenty four into twenty eight point seven five, यानी कि आपका बना सिक्स नाइन्टी, ठीक है। अभी सिक्स नाइन्टी में थोड़ा बहुत आपका टैक्स कट जाएगा, तो टैक्स कटने के बाद लगभग आपके हाथ में जो है वो आएंगे छः सौ बीस, ठीक है, छः सौ पच्चीस भी हो सकते हैं, तीस भी हो सकते हैं, मैं ऑन एन एवरेज आपको बता रही हूँ कि छः सौ बीस जो है वो आपके हाथ में आएंगे आफ्टर टैक्स। तो जी एक महीने में आपकी अर्निंग होगी दो हज़ार चार सौ अस्सी ऑस्ट्रेलियन डॉलर, यानी कि अगर आप इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करोगे इसको तो आज की डेट के हिसाब से जो आपकी सैलरी बनती है ना वो बनती है लगभग एक लाख और सैंतीस हज़ार, प्रिसाइजली आप लोग निकाल लेना, ठीक है। डॉलर का रेट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, पर हाँ लगभग आपकी जो एक महीने की सैलरी है ना वो इतनी बन जाएगी। तब जब आप केवल इन स्टोर में काम कर रहे हो और कोई दूसरा काम नहीं कर रहे हो और सिर्फ और सिर्फ आप 24 घंटे काम करते हो तो। अब अगर ये बात करूँ कि देखो इन स्टोर्स में जो कैसे अप्लाई करनी है, तो मैंने बताया है कि वैकेंसीज निकलती रहती हैं, आप ऑनलाइन इनकी वेबसाइट पे जाके चेक करो। और दूसरा तरीका है कि आप ये स्टोर्स में जाओ, जाओगे ही जब यहाँ आओगे तो, क्योंकि ग्रॉसरी लेने के लिए मोस्टली लोग या तो कोल्स जाते हैं या फिर वुलवर्थ जाते हैं, वुलीज में जाते हैं। तो यहाँ जाओ और बात करते रहो, हो सकता है कभी आप किसी सही बंदे से टकरा जाओ और वो आपको you know मिला दे मैनेजर से और आप वहीं के वहीं आपकी जो है ना जॉब की बात ही हो जाए, ठीक है। तो आ, ये तो हो गया कि भाई जॉब कैसे लेनी है, ऑनलाइन अप्लाई करो या फिर विजिट करो। और दूसरी चीज़ ये कि देखो डॉक्यूमेंट्स ज़्यादा कुछ खास नहीं लगते हैं, डेफिनेटली आपकी वीज़ा की कॉपी लगेगी, ठीक है, वही एक मेन डॉक्यूमेंट है जो लगता है। एजुकेशनल के डॉक्यूमेंट भी कभी-कभी ये लोग मांगते हैं, वरना नहीं मांगते। मोस्टली जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी वीज़ा की कॉपी लगती है। और एक और बेनिफिट बताती हूँ मैं आपको, देखो कि जब आप ऐसे स्टोर्स में काम करते हो ना तो स्पेसिफिकली जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए अच्छा ही होता है कि उनको ना फूड की टेंशन नहीं होती, क्योंकि मोस्टली इन स्टोर्स पे जो आ, इनका अपना जो कैंटीन तो नहीं होता, लेकिन जो इनका जहाँ पर आपका you know refreshment वाला जो एरिया होता है स्टाफ के लिए, वहाँ पर प्रॉपर ये लोग फूड रखते हैं। तो आपकी जितनी भी लंबी शिफ्ट है आप आराम से खाना खा सकते हो वहाँ पर, जो भी फूड रखा है ना आपके लिए स्पेसिफिकली रखा जाता है स्टाफ के लिए। तो देखो जब जब आपकी शिफ्ट होती है आपका फूड का तो अरेंजमेंट हो गया, आपका खाना तो वहीं हो गया, ठीक है, सुपरमार्केट में हो गया, आपकी जॉब के साथ ही हो गया आपका, तो आपको खाने की टेंशन नहीं है, आपका खाने का खर्चा बच गया।
एंड जब आप इन स्टोर्स में काम करते हो तो आपको अपनी शॉपिंग पर कुछ परसेंट डिस्काउंट भी मिलता है, ठीक है ना। तो ये दो बेनिफिट हो गए जो कि आपकी सेविंग में ना आपको बहुत हेल्प करेंगे। So that's all for today's video guys. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ थोड़े सा लाइक करो, वीडियो को शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। फिर से मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय।